दोस्तों, गाय भैंस बार बार रिपीट करती है, रिपीटर हो जाती है, Gaabhin नहीं ठहर पाती। तो जो ये आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं ऐलोवेरा, जिसको ग्वार पाठा भी बोलते हैं, और साइड में ये जो आप देख रहे हैं केला, और इस साइड में जो आप देख रहे हैं जायफल, इन तीनों चीज़ों से हम अपने पशु का रिपीटर का इलाज कर सकते हैं। तो ये हमें कित कितनी मात्रा में देनी है, कैसे देनी है, कब देनी है, वो सारी बातें आज की इस video में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, जो पशु चाहे हम एआई कराते हैं या सांड से Gaabhin कराते हैं और बार बार रिपीट कर जाता है, वह Gaabhin नहीं ठहरता, चाहे वो फर्स्ट टाइमर हो, चाहे उसने एक बार, दो बार, तीन बार बच्चा दे लिया हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहला जो इन तीन चीज़ों में से पहली जो चीज़ हम उसको खिलाएंगे उसको आप नोट कर लें, अच्छे बारीकी से समझ लें। सबसे पहले हम एक पत्ता लेंगे ताज़ा ऐलोवेरा का। अब उसके साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है, कोई ये कहे कि कितनी मात्रा में लेना है तो वो भी अंदाज़ा आपको बता दूंगा। उस ऐलोवेरा के पत्ते को हम ऊपर से छील लेंगे। छीलने के बाद उसके अंदर जो गूदा निकलता है उसको हम ऐलोवेरा का रस भी बोल सकते हैं, यह हमें ताज़ा ही लेना है। तो अब बात आती है कि किसी के पास वो पत्ता छोटा हो सकता है, किसी के पास बड़ा भी हो सकता है, तो उसका अंदाज़ा लेने के लिए हम क्या करेंगे, एक जो चाय पीने वाला जो कप होता है, जो चीनी मिट्टी का बना होता है, लगभग साइज उसका बराबर होता है, थोड़ा कम ज़्यादा हो जाए कोई बात नहीं, तो उसके अंदर उस गूदे को भर लेंगे। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ कि हमें लेना है एक कप ऐलोवेरा का जूस। अब इसको क्या करना है, इसको सीधा ही अपने पशु को हमें खिला देना है। चाट बाट बंटे में भी खा लेगा, उसको हम चोकर में मिलाकर खिला दें तो भी खिला देगा, खा लेगा। कितने दिन तक इसकी मात्रा खिलानी है दोस्तों, हमें यह सप्ताह में तीन दिन खिलाना है। सप्ताह में तीन दिन खिलाने का मतलब यह है कि उसको लगातार तीन दिन नहीं खिलाना है, एक दिन छोड़कर एक दिन खिलाना है। ऐसा कह सकते हैं कि ये सात दिन का हमारा कोर्स हुआ। जैसे आज आपने शुरू किया तो आज आप एक कप ऐलोवेरा का जूस अपने पशु को पिला देंगे, अगला दिन फिर छोड़ देंगे, जैसे कल का दिन छोड़ देंगे, फिर उससे अगले दिन, इस तरह तीन दिन सप्ताह में अपने पशु को ये ऐलोवेरा का जूस हम पिलाएंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जब हमारा यह कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हम लेंगे एक जायफल। ये चित्र भी मैं आपको दिखा देता हूँ, समझने के लिए बड़ी आसानी रहेगी। किसी भी किराना स्टोर पर मिल जाएगा और किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगा। ये जायफल हम खरीद कर लेकर आएंगे चार। अब इसका क्या करेंगे, इसको हमें छिलका उतार कर कूट लेंगे, इसकी गिरी को हम कूट लेंगे, उसका एक पाउडर सा बन जाएगा। उस पाउडर को हम क्या करेंगे, एक लेंगे हम केला, जिसको बनाना भी बोलते हैं, चित्र भी आप देख लें।
उस केले में कट लगाकर उसके अंदर इस जायफल के पाउडर को भर के फिर अपने पशु को खिला देंगे। ये हमें लगातार चार दिन खिलाना है। अब बात ये हुई कि तीन दिन तो हमें सप्ताह में तीन दिन तो हमें पिलाना है ऐलोवेरा का जूस, और जब वो कंप्लीट हो जाए तो फिर लगातार चार दिन हमें ये एक केला और एक जायफल अपने पशु को खिलाना है। तो दोस्तों इस प्रकार हमारा ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है। नीचे लोग कमेंट करते हैं कि Gaabhin को देना है कि बिना Gaabhin को। दोस्तों Gaabhin को नहीं देना, बिल्कुल यह कंफर्म हो जाए कि यह हमारा पशु Gaabhin नहीं है, उसको देना है। और सबसे अच्छा तरीका तो यह है कि पशु यदि बार बार रिपीट करता है तो आप अपने नज़दीकी पशु चिकित्सक से उसकी बच्चेदानी में किस तरह का इन्फेक्शन है वो ज़रूर चेक करा लें। कई लोग कमेंट करते हैं कि फिर हम डॉक्टर से ही सलाह करेंगे तो फिर आपके फार्मूले का क्या फ़ायदा। दोस्तों इस चैनल पर किसी को भी ना तो मिसगाइड करने का ना मिसलीड करने का, केवल हमारे ये देसी फार्मूले थे जो आज से 30-40 साल पहले हमारे पूर्वज जिनको अपनाते थे और अपने पशुओं का इलाज करते थे, वो आपके साथ शेयर किया है। और डॉक्टर से भी यदि बच्चेदानी के प्रॉपर इन्फेक्शन का हमें पता चल जाता है। इस फार्मूले ने मेरे पास कमेंट आते हैं, मैं लगातार चार साल से ये video बना रहा हूं, तो करीब करीब ऐसा कह सकता हूं कि दस लोगों को बताया है तो उसमें से आठ के बहुत अच्छे परिणाम आए हैं। तो दोस्तों यह video आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट ज़रूर करें। यह video कैसी लगी वो कमेंट ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अपनी वाणी को विराम देता हूं, धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।